खुपसुरत दिखनी की चाहत हर किसी की होती है अलाकि कई बार बढ़ता वजन हमारी चाहत को पूरा नहीं होने देता लड़कियों को अक्सर बढ़ेवे वजन की काफी परिशानिया जहलनी पड़ती हैं खास कर अगर आम्स यानि बाजू पर फैट जमा हो जाए तो यह confidence कम करने लगता है ऐसे आप कुछ टिप्स की मदद से आसानी से वजन कम कर सकते हैं आई जानते इस वीडियो में कि घर बैठे कैसे आपको अपने फ्लैबी आम्स को टून करना है नमशकार में आशुतो शुपाद्ध है और अब बोल्ट सकाई हिंदी देख रहे हैं हाथों के बाजूँ में जब फैट इखटा हो जाता है तो इन्हें अंचोन कर देता है जिसे फ्लैबी दिखने लगते हैं और वहीं फ्लैबी आम्स कई कारणों से हो सकता है जैसे मुटापा, हार्मोनल परिवरतन, लाइफस्टाइल और कभी-कभी जेनेटिक के कारण भी होते हैं अच्छी बात यह है कि घर बैठे फ्लैबी आम्स को टून किया जा सकता है कुछ एक्सरसाइज और अन्य टिप्स की मदद से आप इससे राहत पा सकते हैं तो चली जानते हैं वो कौन सा एक्सरसाइज और कौन सा टिप्स है जिससे आप अपने फ्लैबी आम्स को कंट्रोल कर सकते हैं सबसे पहले पुश अप्स यह सबसे आसान और प्रचलित वर्काउट में से एक है इससे ड्राइसेप्स बाइसेप्स और कंधे टोन होते हैं और फ्लैबी आम्स को भी कम करते हैं वहीं दूसरा ट्राइसेप्स डिप्स एक बहतरीन एक्सरसाइज है जिससे घर बैठे आसानी स किया जा सकता है किसी कुरसी या सोफे की किनारे पर बैठें और पैरो को सीधा फैला ले और दोनों हाथों से पीछे सोफा पकड़कर धीरे धीरे नीचे जमिन तक जाएं और इसी तरह उपर भी वापिस आएं वहीं सिंगल आम प्लैंग के शरीर को संतुलित बनाये रखता डंबल उठाएं इससे टोटल फैट कम होता है और मसल मास और मजबूती बढ़ती है जिससे फ्लैबी आम्स कम होती है और टोन होने लगती है इन सारे एक्सरसाइज के बाद आपको अपने खान पान पे भी बहुत ध्यान रखना है जैसे कि डाइट का ध्यान रखते हुए आपको फ्लैबी आम्स को कम करना है तो अपनी कैलोरी पर ध्यान देना बहुत जरूरी है और वहीं इंसुलिन स्पाइक करने वाले फूट्स का सेवन ना करें फल, सबजी, दाल, साबुत अनाज, लीन प्रोटीन और नट्स का सेवन करें आपको बताते कि फ्लैबी आम्स को कम करने के लिए कोई खास डाइट नहीं होती है इसके लिए टोटल फैट कम करना ही एक मात्र विकल्प माना क्या है या ज़नकारी आपको कैसी लगए कमड़ बॉक्स मली के ज़रूर बताईएगा थन्यवाई